Yes, now we will discuss about velocity of electromagnetic wave, ठीक है, या आप इसको स्पीड ऑफ Electromagnetic Wave भी बोल सकते हैं। तो देखिए ये बड़ा दिलचस्प बात है एक्चुअली है कि मैक्सवेल के द्वारा ये जो स्पीड है Electromagnetic Wave का जो है वो थ्योरेटिकली रूप से डेराइव कर दिया गया। देखिए थ्योरेटिकल फिजिक्स का मतलब ऐसा नहीं समझते हैं कि थ्योरी टाइप का जो लिटरेचर टाइप का लिखते हैं वैसा वैसा कुछ नहीं, ठीक है। थ्योरेटिकल फिजिक्स बोलने का मतलब है जब आप चीज़ों को बिना एक्सपेरिमेंट का लॉजिक के सहारे, मैथमेटिक्स के सहारे आप जो है एक तरह से डेराइव करते हैं, ठीक है, या उसको एक्सप्लेन करते हैं फिजिक्स के फेनोमेनन को, उसको हम लोग थ्योरेटिकल फिजिक्स के अंतर्गत रखा करते हैं, ठीक है। लॉजिक के सहारे, मैथमेटिक्स के सहारे हम लोग जब बिना एक्सपेरिमेंट किए हुए यदि हम लोग फिजिक्स का एक्सप्लेनेशन करते हैं या प्राकृतिक में जो घटनाएँ घट रही हैं, जो चीज़ें हो रहे हैं, उसको हम लोग फिजिक्स के दृष्टि से एक्सप्लेन करते हैं तो उसको हम लोग थ्योरेटिकल फिजिक्स बोलते हैं। तो देखिए बड़ा दिलचस्प बात यह एक्चुअली है कि मैक्सवेल जो कि वन ऑफ द जीनियस आप बोल सकते हैं थ्योरेटिकल फिजिक्स के आप बोल सकते हैं, तो उन्होंने जो है बिना किसी एक्सपेरिमेंट किए हुए, ठीक है, इतना हाई वेलोसिटी जो Electromagnetic Wave का होता है वो कलम के सहारे एक तरह से फिजिक्स का इस्तेमाल करते हुए जो है और कुछ बेसिक लॉजिक वगैरह और मैथमेटिक्स का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने प्रूफ कर दिया एक्चुअली, ठीक है। ये बड़ा ही आश्चर्यजनक बात है। यदि आप बहुत ठहर करके थोड़ा इमेजिन करिएगा तो आदमी को एक्सपेरिमेंट के हिसाब से किसी पत्थर का स्पीड या किसी गोली का स्पीड या रॉकेट का स्पीड बताने में भी दिक्कत महसूस हो सकता है, ठीक है। थ्योरेटिकली रूप से तो सोचना थोड़ा सा और मुश्किल हो सकता है, लेकिन इतना हाई स्पीड जो कि Electromagnetic Wave का रहा करता है, जो कि associated with the light wave भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि लाइट को भी हम लोग according to the classical physics जो है हम लोग उसको क्या बोलते हैं, एक तरह से वो Electromagnetic Wave के रूप में इसको कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो लाइट का स्पीड भी आप बोल सकते हैं या Electromagnetic Wave का स्पीड जो है वो मैक्सवेल के द्वारा जो है थ्योरेटिकली रूप से जो है डेराइव कर दिया गया एक्चुअली। मतलब फिजिक्स का इस्तेमाल करके जो है बिना किसी एक्सपेरिमेंट किए हुए नॉर्मली जो है कलम के सहारे जो उतना हाई स्पीड को, जो कि approximately three into twenty the power eight metre per second actually रहा करता है, एक्सट्रीमली हाई स्पीड, इससे ज्यादा स्पीड जो है थ्योरेटिकली रूप से पॉसिबल भी एक्चुअली नहीं, ठीक है। इतने हाई स्पीड का जानकारी जो है बिना एक्सपेरिमेंट किए हुए मैक्सवेल के द्वारा जो है कलम से जो है डेराइव कर दिया गया एक्चुअली, ठीक है। कहने का मतलब ये रहता है कि कैसे लॉजिक के सहारे हम लोग फिजिक्स कितना पावरफुल आपको मेथड देता है एक्चुअली जो है बातों को एक्सप्लेन करने के लिए जो प्रकृति में घटते रहते हैं एक्चुअली, ठीक है। तो हम लोग जो है अब अच्छी तरह से समझेंगे कि Electromagnetic Wave का जो स्पीड है वो कितना हुआ करता है और कैसे मैक्सवेल जो है इसको डेराइव करके रखे थे या मैक्सवेल के द्वारा जो है कैसे इसको थ्योरेटिकली जो है प्रूफ कर दिया गया था कि इसका जो स्पीड होता है, हम लोग तो देखने ही वाले हैं इसी के बारे में, ऐसे जानकारी दे दे रहे हैं कि जो इसका स्पीड रहा करता है, ठीक है, Electromagnetic Wave का जो स्पीड रहता है उसको स्मॉल सी से डिनोट करते हैं और ये जो है under root one by mu one by under root mu naught epsilon naught के बराबर होता है, जो कि इसका अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आप three into ten to the power eight metre per second आप बोल सकते हैं, जो कि एक्सट्रीमली हाई वैल्यू एक्चुअली रहा करता है, एक्सट्रीमली हाई वैल्यू, ठीक है।
तो आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा स्पीड एक्चुअली है। आप इसको बदलिए किलोमीटर पर सेकंड में जो है, ठीक है, और तुलना करिए आप नॉर्मली रॉकेट का स्पीड जो, रॉकेट का स्पीड नॉर्मली बहुत ज्यादा नहीं रहा करता इसकी तुलना में दी, नॉर्मल लाइफ में देखिएगा तो बहुत ज्यादा स्पीड रहता है, लेकिन लाइट के स्पीड की तुलना में करिएगा तो रॉकेट का भी स्पीड काफी कम रहा करता है, ठीक है। उसको पार करने के लिए ग्रेविटी का जो है नॉर्मली 11.6 किलोमीटर पर सेकेंड के आसपास उसको एस्केप वेलोसिटी चाहिए, तो मान लेते हैं 20 किलोमीटर पर सेकेंड के हिसाब से चलाया जा रहा है, 30 किलोमीटर पर सेकेंड के हिसाब से, ये तो लाख किलोमीटर पर सेकंड के हिसाब से एक्चुअली चल रहा है, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा स्पीड एक्चुअली रहा करता है, ठीक है। आप इसको थोड़ा कन्वर्ट करके आप देख सकते हैं, हल्का सा जिक्र किए हैं तो थोड़ा सा समझ ही लीजिए, फिर तो हम लोग डेराइव करेंगे, लेकिन फील होना चाहिए थोड़ा सा, फिजिक्स का फीलिंग थोड़ा करिए, क्या सिचुएशन एक्चुअली, ये कितना हाई स्पीड है। आप इसको थोड़ा किलोमीटर में बदलिए, किलोमीटर में बदलिएगा तो आप इसको अलग कर दीजिए, three into ten to the power three, ताकि ये किलोमीटर वाला क्वांटिटी में चला जाए, और इंटू ये क्या हो जाएगा टेन टू द पावर, ये आपका क्या हो गया, ये फाइव, ठीक है, टेन टू द पावर फाइव, ठीक है। तो ये आपका जो हो गया किलोमीटर पर सेकेंड। तो आप समझिए ये आपको कितना हो गया, इसको आप किलोमीटर में बदल दिए क्योंकि टेन टू द पावर थ्री इसको दे दिए तो, तो ये थ्री हो गया, और पांच शून्य इसमें दे दीजिए, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है। तो इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड एक तरह से आप बोल सकते हैं अप्रोक्सीमेटली रूप से। तो कितना ज्यादा स्पीड है, देखिए ना, बदलने का तरीका क्या किए हम लोग, इसे किलोमीटर में बदल दिए, three into ten to power three दे करके इसका जो है, और into ten to power five बचा रहा उसका पांच शून्य आप दे दीजिए, तो आप देख लीजिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है, तो तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड। तो समझिए कितना हाई स्पीड है। कहाँ रॉकेट का स्पीड बीस पच्चीस चालीस में आप बात कर रहे हैं, कहाँ ये तीन लाख एक्चुअली जो है। इतने हाई स्पीड को तो नॉर्मली मेजर करना आसान चीजें बिल्कुल ही नहीं है। और इसको मतलब समझिए कि मैक्सवेल के द्वारा जो है कलम से इसको डेराइव कर दिया गया, मतलब लाइट का स्पीड जो है वो थ्योरेटिकली रूप से डेराइव कर दिया गया। और एक और भी आपको आश्चर्यजनक बातें लगेगा, हालांकि वो बातें जो है थोड़ा उसका विषय अलग हो जाता है, लेकिन थोड़ा आप सोचिए कि सोच का, विचार का कितना पावर एक्चुअली रहता है, ठीक है। इंडियन फिलोसफी में एक्चुअली जो है कुछ श्लोक ऐसे पाए जाते हैं वेदों में जो है, जिसमें जानकारी दिया गया है कि सूर्य का किरण जो है एक्चुअली हमारे पास जो है पृथ्वी पे जो है कितना स्पीड से आता है। तो उस समय का अपना यूनिट था, ठीक है, अपना यूनिट था, जैसे कैसे अभी भी दूरी का कुछ कुछ अपना यूनिट रहा करता है, माइल रहा करता है, कोस रहा करता है, ऐसे करके उस समय भी कई सारे जो है यूनिट अलग अलग थे एक्चुअली, अभी के हिसाब से यूनिट नहीं थे। उस समय का जो दूरी का जो यूनिट था एक्चुअली, ठीक है, उसके हिसाब से उन्होंने ऋषि मुनियों ने जो है, ऋषि मुनि हम लोग बोलते हैं फिलोसफिकल रूप से, बाकी इसे देखा जाए तो थिंकर है एक तरह से, एक इंटेलेक्चुअल पर्सन एक्चुअली, विचारक है एक्चुअली जो वो, ठीक है, जो विचार में एक्चुअली लगे हुए रहते हैं, सोच समझ में एक्चुअली लगे रहते हैं, जिनका बौद्धिकता ही सबसे बड़ा एक तरह से समझिए कि संपत्ति है, या बौद्धिकता ही उनके लिए जीवन हो चुका है एक तरह से। तो उन लोगों ने डिस्क्राइब करते समय एक्चुअली जो है, ठीक है, डिस्क्राइब करते समय उन्होंने क्या दिया एक्चुअली, उन्होंने बताया कि जो सन का जो सूरज का जो किरण है एक्चुअली, जो रोशनी एक्चुअली पृथ्वी पे जो है किस गति से एक्चुअली आता है। तो वो अपने हिसाब से उनका यूनिट था, लेकिन उस यूनिट को आज मॉडर्न यूनिट में यदि आप बदल लीजिएगा, मतलब किलोमीटर वगैरह में, मीटर में बदलिएगा, तो बड़ा आश्चर्यजनक रूप से जो है एक्चुअली, ठीक है, वो इसी के आसपास एक्चुअली आया करता है, ठीक है। ये इंडियन फिलोसफी का एक तरह से आप बोल सकते हैं कि एक बहुत बड़ा एक तरह से वैचारिक रूप से जो है सूझबूझ या बहुत वैचारिक एक तरह से अग्रिम श्रेणी के उन लोग के थे, जिसके वजह से इस तरह का सोच पाया। ऐसा नहीं कि मतलब आपको प्रूफ के लिए बता रहे हैं कि आप HcVerma का जो किताब है एक्चुअली, ठीक है, उसमें भी इस बात का जिक्र किया हुआ है, ठीक है। HcVerma का जो किताब है उसमें ऑप्टिक्स वाले टॉपिक में जाइए, उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है, जो कि आ, उसमें ऑप्टिक्स वाले में शुरुआत करने से पहले ऑप्टिक्स को जो है उन्होंने ये जानकारी उन्होंने भी रखा, क्योंकि वास्तव में ये आश्चर्यजनक बात है, ठीक है, कि कैसे इधर तो मैथमेटिक्स के सहारे जो है हम लोग कुछ फिजिक्स के लॉजिक के सहारे सहारे जो है हम लोग कुछ साइंटिफिक सोच के सहारे हम लोग इसको डिराइव करते हैं, ठीक है। लेकिन इतने साल पहले इंडियन फिलोसफी में जो है किस तरह से नॉर्मली इस तरह का सोच को लाया गया, ये थोड़ा समझ से परे लगता है। लेकिन जो भी वजह रहा, मनुष्य का जो सोच है कितनी दूर तक जा सकता है, इसको अभी तक आकलन जो है पूरी तरह से नहीं किया गया, ठीक है, और किया भी नहीं जा सकता, क्योंकि दिन प्रतिदिन इसका जो है नॉर्मली सोच जो है बढ़ता ही जा रहा है। देखते हैं आज चांद सितारे वगैरह पे जो है चीज़ें लोग जाना स्टार्ट कर दिए हैं एक तरह से जो है, ठीक है। सितारे पे तो अभी नहीं गए हैं एक्चुअली जो है, चांद पे, मंगल ग्रह पे ये सब जाना जो है अब फिलहाल में एक नॉर्मल बात है एक्चुअली हो चुका है, ठीक है। तो मैं एक एग्जाम्पल, कुछ लोगों को लग रहा है ये सब क्यों सुनाने लगे, चलिए स्टार्ट करिए, स्टार्ट तो करेंगे ही, और आपको ऐसा लगता है कि नॉर्मली जो है इसको नहीं सुनना है तो आप आगे बढ़ा लीजिए उसको जो है, आगे बढ़ा करके जहां से स्टार्ट किया वहां से पढ़िए, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो नॉर्मली ये सब सुनना पसंद करते हैं और अच्छे लगते हैं। हो सकता है आप ही को अच्छा लग रहा हो इस चीज़ को, क्योंकि हम आपको जो बता रहे हो एक साइंटिफिक टेम्परामेंट या आप बोल सकते हैं एक तरह से जो वैचारिक सोच है उसका उच्चतम श्रेणी के बारे में बता रहे हैं, कैसे वैचारिक सोच कितने ऊंचे चले जाते हैं एक्चुअली जो है कि लोग जो है देखिए इधर मैक्सवेल के द्वारा किस तरह से, और इससे ही पहले जिक्र किया गया इंडियन फिलोसफी के बारे में, जिसका जिक्र HcVerma भी एक्चुअली अपने किताब में वो ऑप्टिक्स वाला जो चैप्टर उसमें एक्चुअली किए हुए। HcVerma का जो फेमस किताब है उसमें आप देखिए ऑप्टिक्स वाले सेक्शन में। खैर वो तो वो जो किताब है एक्चुअली वो तो इंटर लेवल पे एक्चुअली है, लेकिन हम लोग अभी जो डिस्कशन कर ले रहे हैं वो ग्रेजुएशन लेवल का डिस्कशन है एक्चुअली, ठीक है, जिसमें हम लोग मैक्सवेल्स के द्वारा, मैक्सवेल के इक्वेशन के द्वारा एक्चुअली जो है हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डेराइव करेंगे स्पीड ऑफ Electromagnetic wave, जो कि associated with the light speed भी आप बोल सकते हैं, क्योंकि लाइट भी एक तरह से Electromagnetic wave ही रहा करता है according to the classical physics, ठीक है। तो हम लोग अब आते हैं इसके बारे में, ठीक। जिन लोग को अच्छा लग रहा होगा, उनको तो अच्छा लग रहा होगा, तो उनको लग रहा होगा कि और भी बहुत सारा इस तरह का जानकारियां दी दिया जाता तो बहुत अच्छा रहता, ठीक है। तो हम बीच बीच में जानकारी शेयर करते रहेंगे, ठीक है। तो जिनको अच्छा लगता है उनके लिए भी काम रहेगा, जिनको लगता है कि नहीं टॉपिक हमको पढ़ना है तेजी से जो है, क्योंकि वैसे लोग जो एग्जाम से गड़बड़ाए हुए हैं वो सिलेबस के हिसाब से जो है नॉर्मली बस एग्जाम एग्जाम से खाली मतलब उनको रखते हैं एक्चुअली, तो वैसे लोग यदि जो चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो आप थोड़ा बढ़ा करके तो देख ही सकते हैं ना, आप ऑफलाइन क्लास में थोड़ी ना एक्चुअली, ठीक है। यहाँ तो आप जो चाहिएगा उसको आप आगे पीछे बढ़ा करके जितनी बार चाहिएगा रिपीट करके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग अब आते हैं इस दिलचस्प, अ, डेरिवेशन पे एक्चुअली, ठीक है। हम लोग मैक्सवेल का इस्तेमाल करेंगे, मतलब मैक्सवेल्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का इस्तेमाल करेंगे। तो according to Maxwell's law of electromagnetism, according to Maxwell law of electromagnetism, Maxwell law of electromagnetism, ठीक है, आपको मालूम है कर्ल वगैरह के फॉर्म में, और यदि नहीं मालूम है और नहीं ध्यान में है तो आप उसको ध्यान में रख लेते हैं, वरना आपको ये टॉपिक सुनने का हक नहीं है एक्चुअली। भले आप देख लीजिए अलग बात है, लेकिन हक नहीं है एक तरह से, क्योंकि आपको पीछे का जानकारी चाहिए होता है, ठीक है। तो मैक्सवेल्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का हम लोग जो है प्रयोग करेंगे, जिसमें हम लोग इस लॉ को देखेंगे जो कि मैक्सवेल थर्ड लॉ हम लोग del cross E is equal to क्या होता है, क्या होता है डेल क्रॉस ई जो है, ठीक है, डेल क्रॉस ई जो है minus do B by do T हुआ करता है, ठीक है, do B by do T हुआ करता है। हाँ, हम लोग ये भी देखेंगे velocity of electromagnetic wave in air या फ्री स्पेस, एक तरह से हम लोग देखते रहेंगे, ठीक है। हम लोग इन एयर या फ्री स्पेस, हल्का हम आपको हिंट कर देंगे कि यदि कोई मीडियम रहता तो कैसे काम करेंगे, इसके बारे में भी हम आपको जानकारी जो है देंगे एक्चुअली, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल में हम लोग फ्री स्पेस एयर में, क्योंकि नॉर्मली रूप से जो एक्सपेरिमेंट होते हैं वो फ्री स्पेस में ही होते हैं, जहां पे एयर का प्रेजेंस वगैरह है उसके बारे में, ठीक है। हालांकि ये स्पीड जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो हम लोग स्पीड निकाले हैं वो वैक्यूम में भी वही रहा करते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रूप से जो है देखा जाए तो normally air free space vacuum एक ही तरह ट्रीट होता है, मैकेनिकली रूप से नहीं, ठीक है। मैकेनिकली रूप से अलग चीज है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नजरिए से देखा जाए तो फ्री स्पेस बोलिए, एयर बोलिए, वैक्यूम बोलिए, एक ही तरह का बात है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के नजरिए से, ठीक है। मैकेनिकली रूप से वो अलग चीज है, क्योंकि वहां प्रेशर वगैरह का जो है नॉर्मली बात आने लगता है। केमिकली रूप से देखिए तो अलग नजरिया है, ठीक है, क्योंकि वहां पे अलग अलग गैस एक्चुअली है एयर वगैरह में, और वैक्यूम में absenteeism of any material actually रहा करता है, ठीक है। तो देखते हैं फिजिक्स में और अलग अलग जो सेक्शन होते हैं साइंस के जो है नॉर्मली, इसमें हम लोग अलग अलग जो एक तरह से सोच रखते हैं, ठीक है। तो डेल क्रॉस ई जो होते हैं माइनस do B by do T, और डेल क्रॉस एच जो होते हैं फोर्थ लॉ क्या होते हैं, ठीक है। वही लोग से पूछा जा रहा है जो समझते हैं कि हमको बहुत सारे चीजें आ रहे हैं, तो बताइए ध्यान में है तो, ठीक है, कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, वरना मन में तो सोच सकते हैं। और जो लोग हड़बड़ाए हुए हैं ना उन लोग जानकारी दीजिए एक्चुअली जो है, ठीक है, पीछे का आप मालूम रहेगा तभी आपको आगे का समझ में आएगा, वरना ऐसे तो हम रिपीट कर ही देते हैं एक्चुअली, ठीक है। तो डेल क्रॉस एच जो होगा क्या होता है, ध्यान में होगा जेसी जो कि कंडक्शन करंट आपको रहा करता है और ये डिस्प्लेसमेंट करंट रहा करता है, ठीक है। डेंसिटी आप इसको एक तरह से बोल सकते हैं, current density do D by do T actually. तो ये डिस्प्लेस, ये कंडक्शन करंट और ये डिस्प्लेसमेंट करंट डेंसिटी, जिसको हम लोग जेडी से भी रिप्रेजेंट करा करते हैं, जेडी से, ठीक है, जेडी से भी हम लोग इसको रिप्रेजेंट करा करते हैं, ठीक है। तो ये हम लोग का जो है मैक्सवेल्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म रहा करता है, इसी का इस्तेमाल करके हम लोग ये डेराइव करेंगे। तो क्या करने वाले हैं एक्चुअली, इसको पहले हम लोग इक्वेशन नंबर वन मान ले रहे हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू मान ले रहे हैं एक्चुअली, ताकि इसको हम लोग कॉल कर पाए, बुला पाए। बुला पाए मतलब इन द सेंस कि लिखने से बच भी सकते हैं, आप सीधे लिख सकते हैं यूजिंग इक्वेशन वन, यूजिंग इक्वेशन टू, ऐसे करके जो, ठीक है। तो हम लोग जो है क्या काम करने वाले हैं अब जो है, taking curl, taking curl in both side, taking curl, taking curl of equation one in both side, ठीक है, बोथ साइड, दोनों साइड हम लोग जो है कर्ल लेंगे, ठीक है। तो कर्ल लेंगे तो एक्चुअली क्या रहता है, डेल क्रॉस, पहले से ही उसका कर्ल था, फिर से उसका कर्ल ले लीजिएगा तो del cross del cross E vector is equal to, तो इसका भी कर्ल हो जाएगा, डेल क्रॉस ये क्या हो जाएंगे, minus do B by do T आपका हो जाएगा। क्लियर है, क्लियर है ना एक्चुअली क्या हो गया, ये थोड़ा मॉड टाइप का दिखने लग रहा है, ये मॉड नहीं, ये ब्रैकेट का हम लोग साइन दिए थे, ठीक है। तो ये आपका हो गया। इसको आप थोड़ा सा आगे बढ़ा सकते हैं, ऐसे करके लिख सकते हैं माइनस डेल और क्रॉस, माइनस को बाहर निकाल लीजिए, और बी को आप क्या लिख सकते हैं, म्यू नॉट एच लिख सकते हैं, म्यू नॉट एच वेक्टर और बाई डो टी आप इसको बोल सकते हैं। तो माइनस इस म्यू नॉट जो कि कांस्टेंट है आपको, ठीक है, इसको आप बाहर निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इसको बाहर निकालिएगा तो माइनस म्यू नॉट, ठीक है, और ये del cross, del cross do H by do T हो जाएगा एक्चुअली, ठीक है। इसको हम लोग म्यू नॉट क्यों लिखे, कुछ लोगों को तो लगा होगा तो लिखा गया तो कोई बड़ा चीज तो है नहीं, होता ही है म्यू नॉट। आप गारंटी ले रहे हैं, श्योर लहरा रहे हैं एक तरह से कि आप फ्री स्पेस में है, एयर में है या वैक्यूम में है, तब आप जो है जो परमिएबिलिटी हुआ करता है, ठीक है, उसको आप देंगे किससे, म्यू नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। कोई और मटेरियल होता तो फिर हम लोग उसको म्यू से रिप्रेजेंट करते, जो कि आपका उस समय फिर हम लोग म्यू को कैसे निकालते हैं मीडियम में, हम लोग रिलेटिव परमिटिविटी वगैरह का या परमिएबिलिटी का जो हम लोग इस्तेमाल करने लगते हैं, ठीक है। तो हम लोग ये इस बात को जरूर ध्यान में रखे रहेंगे, ठीक है, कि ये जो है फ्री स्पेस में होने की वजह से हम लोग म्यू नॉट का प्रयोग किए हुए हैं, ठीक है, या एयर में या फ्री स्पेस में म्यू नॉट का प्रयोग किए हुए हैं। तो ये हम लोग का हो गया, तो ये हम लोग का हो गया, कहने का मतलब ये हो गया कि इसको माइनस म्यू नॉट और ये डेल क्रॉस और ये क्या हो गया, do H by do T, ठीक है, do H by do T आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है, del cross do H by do T. अब जो है देखिए ये जो आपको रहा करता है, ठीक है, हाँ इसमें देखिए दो तरह का आपको, आपको काम करना है। देखिए एच, ये जो डेल क्रॉस जो रहा करता है ना, ठीक है, ये जो कर्ल एक्चुअली है वो इसके साथ कम्यूट कर सकता है, मतलब ये इसके अंदर जा सकता है, ठीक है। तो इसको अंदर लेकर के हम लोग जा सकते हैं उसको जो है, तो इसको हम लोग अंदर लेकर के जाएंगे तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको जो एक तरह से जो है, ठीक है, इसको आप लिख सकते हैं equal to minus mu naught, ठीक है, और ये डो और डेल क्रॉस एच, ये प्रॉपर्टी होता है, ये सब वेक्टर कैलकुलस वगैरह में सब चीजों को देखा करते हैं आप, ठीक है।
तो ये आपका जो है डेल जो है इसके साथ कम्यूट किया एक तरह से, इसके साथ एसोसिएट आप कर सकते हैं। तो del cross H is equal to आपको क्या होते हैं, डेल क्रॉस एच हम लोग क्या लाए हुए थे, del cross H, del cross H जो हम लोग लाए हुए थे वो क्या लाए हुए थे, del cross H, del cross H जो हम लोग का था यूजिंग इक्वेशन 2, ठीक है, इसीलिए हम लोग उसका नाम दे दिए थे। डेल क्रॉस एच को जो है आप क्या लिख सकते हैं, डेल क्रॉस एच जो था वो जेसी और प्लस ये आपका जो है डो डी बाई डो टी था, जिसको हम लोग क्या लिखे हुए थे, जेडी लिखे हुए थे, ठीक है। तो ये हम लोग का, ये क्या हम लोग लेकर के आ गए हैं, ये हम लोग का जो आया हुआ है, ध्यान रखिए, तो हम लोग लिए थे कर्ल लिए थे इक्वेशन 1 का, जो कि del cross del cross E था एक्चुअली, ये इतना हम लोग का जो है आया हुआ है। अब जो यदि आप फ्री स्पेस में बोलते हैं या वैक्यूम में बोलते हैं या एयर में बोलते हैं, ठीक है, तो उस समय उसको आप कैरेक्टराइज कर सकते हैं, ठीक है। Free space can be categorised as free space, इसको आप इक्वेशन 3 मान लीजिए, ठीक है, ताकि इसको भी पुकार पाए। Free space can be characterised, उसको आप गुण दे सकते हैं, कैन बी कैरेक्टराइज्ड, ठीक है, किस तरह से कैरेक्टराइज्ड कर सकते हैं, characterised by rho is equal to 0। Free space बोल रहे हैं तो चार्ज फ्री रीजन है एक्चुअली, ठीक है, चार्ज फ्री रीजन या एयर वगैरह में आप बात कर रहे हैं तो एक तरह से वहां पे चार्ज का मौजूदगी नहीं रहता, ठीक है। वैक्यूम वगैरह में आप बात कर रहे हैं तो न्यूट्रलाइज सिचुएशन है एयर वाले में, ऐसा नहीं कि उसको आयनाइज करके आप सोचिए, ठीक है, न्यूट्रलाइज नॉर्मली रूप से एयर न्यूट्रल बिहेव करता रहता है जब तक कि आप उसको आयनाइज नहीं करते हैं, ठीक है। तो rho is equal to 0, current density नहीं रहेगा तो कंडक्शन करंट जो रहेगा, ठीक है, वो जीरो होगा, क्योंकि जब चार्ज ही नहीं है तो कंडक्शन करंट भी नहीं रहेगा। सिग्मा को भी आप जीरो बोल सकते हैं, ठीक है, चार्ज डेंसिटी जो आपको या सरफेस चार्ज जो रहते हैं जीरो, कंडक्शन चार्ज डेंसिटी भी आपका जो है जीरो हो जाएंगे। और जो परमिएबिलिटी रहा करेगा, मैग्नेटिक परमिएबिलिटी म्यू जो रहा करेगा उसको आप क्या लिखिएगा, म्यू जो रहेगा उसको म्यू को जो है आप क्या लिख सकते हैं, is equal to mu naught, और जो परमिटिविटी रहेगा उसको हम लोग एप्सिलॉन नॉट लिखेंगे, ठीक है। Electrical परमिटिविटी को हम लोग एप्सिलॉन से डिनोट करते हैं, तो फ्री स्पेस में या एयर में या वैक्यूम में उसका वैल्यू एप्सिलॉन नॉट से देते हैं, जो कि 8.85 into ten to the power minus twelve होता है। और जो परमिएबिलिटी रहा करता है फ्री स्पेस में या एयर में या वैक्यूम में जो रहता है मैग्नेटिक परमिएबिलिटी, वो क्या रहता है, mu is equal to mu naught रहता है, जो कि 4 pi into ten to the power minus seven unit रहा करता है, ठीक है। तो फ्री स्पेस जो कि आप एयर वैक्यूम आप बोल सकते हैं एक तरह से, ये सभी में जो है कैरेक्टराइजेशन जो आप इस तरह का जो है दे सकते हैं, ठीक है। ये तीनों चीजें जो है मैकेनिकली रूप से अलग है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली रूप से रिपीट कर रहे हैं हम आपको कि वो चीजें जो है सेम बिहेव करता रहता है, सेम बिहेव करता रहता है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो ये आपका रह गया। तो अब देखिए, अब हम लोग जो है, आ, we know वी नो, आप जानते होंगे तो ठीक है, नहीं जानते होंगे तो वेक्टर कैलकुलस में आप देख सकते हैं। We know from vector calculus, from vector calculus, इसलिए वेक्टर कैलकुलस पढ़ना और उसका जानकारी आपके पास बेहद जरूरी है, ठीक है, आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पढ़ने के लिए। देखिए curl of, curl of any vector, curl of curl of any vector function, कोई भी वेक्टर फंक्शन है उसका कर्ल और फिर उसका कर्ल लिया हुआ है यदि, ठीक है, तो curl of curl of any vector function is equal to gradient of, gradient of divergence of that vector function, ठीक है, minus Laplacian of that vector function, ठीक है। उस वेक्टर फंक्शन का जो है आप क्या करते हैं एक तरह से, ठीक है, ये लाप्लासियन के साथ जो है इस तरह से लिखते हैं, ठीक है। तो कोई भी वेक्टर फंक्शन होगा इसको आप इस तरह से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी तो यही काम है एक्चुअली, इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो एक वेक्टर ही है, ठीक है, तो हम लोग ये फॉर्मूला उसमें लगा सकते हैं, ठीक है। और ऐसा काम हम लोग जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ काम कर रहे हैं, अब ये बात आपके साथ पूरी तरह से ओपन है एक्चुअली कि वैसा ही काम हम लोग मैग्नेटिक फील्ड के साथ करेंगे और उसी तरह का एक्सप्रेशन जो आया करता है। ये हम लोग देखें कि इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड कॉम्प्लीमेंट्री एक तरह से होता है, ठीक है, एक दूसरे के टाइम वेरिएशन के द्वारा जो एक दूसरे में कन्वर्ट हो सकता है एक तरह से जो, ठीक है। तो इसमें अब हम लोग जो है इस्तेमाल करेंगे इस बात को, ठीक है। तो using in equation, using, uh, using in equation three, using in equation three, equation three में जो है आप इन सब बातों को इस्तेमाल करिए, ठीक है। तो देखिए इस पे इस्तेमाल करिएगा, ये दिख रहा है ना आपको अच्छी तरह से, ठीक है, अ, थोड़ा शायद हम इसको नीचे कर ले रहे हैं, कुछ लोग को नहीं दिख रहा होगा, अब तो दिख रहा है एक्चुअली। ये जो इसमें आप इस्तेमाल करिएगा इक्वेशन थ्री में, तो del cross del cross E curl of curl of electric field, इसके हिसाब से फॉर्मूला को इस्तेमाल कर लीजिए। और जेसी जो होगा क्या होगा, जीरो होगा, क्यों, क्योंकि जो आप फ्री स्पेस में काम कर रहे हैं, ठीक है, एयर में काम कर रहे हैं, वैक्यूम में काम कर रहे हैं, तो वहां पे कंडक्शन करंट नहीं रहा करता है, ठीक है। तो आप इस तरह से जो है फ्री स्पेस को कैरेक्टराइज कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है। या आप इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी जो रहा करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो रहा करता है वो न्यूट्रल टाइप का बिहेव करता रहता है आपके साथ। ऐसा थोड़ी ना कि कोई लाइट आप पे फॉल किया था आप जो है चार्ज महसूस करेगा, ऐसा नहीं, ठीक है। तो लाइट जो है वो न्यूट्रल की तरह आपके साथ बिहेव करता है, तो उस सब हिसाब से भी आप रो इज इक्वल टू जीरो और जेसी इज इक्वल टू जीरो आप रख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ पे भी जो जरूरत है जेसी इज इक्वल टू जीरो रखने का है, ठीक है। तो हम लोग रखेंगे, यहाँ वाला तो दिख रहा है कम से कम जो है, तो del cross del cross E के जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे, ग्रेडियंट, जस्ट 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 इधर उधर ये थोड़ा हड़बड़ाने लगा, ग्रेडियंट, ग्रेडियंट किसका, ग्रेडियंट ऑफ डाइवर्जेंस, दिख रहा है ना एक्चुअली, क्योंकि हमको थोड़ा सा लगता है कि नीचे कहीं नहीं लिख रहे हो, ग्रेडियंट ऑफ डाइवर्जेंस, ठीक है, gradient of divergence of electric field, ठीक है, minus Laplacian of electric field, ठीक है, is equal to, is equal to ये माइनस म्यू नॉट जिसको हम लोग लिखे हुए थे, do by do T, do by do T किसका, ये जीरो प्लस और ये do D by do T, यही होगा ना आपका जो plus do D by do T, ठीक है। समझ में आ गया कि क्या हम लोग करे हुए हैं, इस फार्मूला को इसमें हम लोग इस्तेमाल कर लिए, ठीक है। और जहां जेसी था वहां पे हम लोग जो है जीरो रख दिए। अब देखिए इस चीज के बारे में जो है, तो हम लोग इसको जो है थोड़ा इसको किसके जगह पे लिखे हैं, ठीक है, ये del cross del cross E के जगह पे हम लोग फार्मूला को इस्तेमाल करते हुए ये लिख दी, ठीक है। तो ये लिख दिए, इसका आप जो है वेक्टर कैलकुलस में देखते हैं कि ऐसा किसी फार्मूला ऐसे ऐसे किसी ऑपरेटर के साथ क्यों काम करा करते हैं, बाकी हम लोग यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, ठीक है, इस रिजल्ट को जो है तो अभी आप ध्यान में रख सकते हैं, ठीक है। तो gradient of divergence of E symbolic रूप से यदि लिखिएगा तो ये gradient of divergence of electric field ऐसे सिंबॉलिक रूप से आप इसको लिख सकते हैं, क्लियर है। माइनस डेल स्क्वायर और E vector is equal to minus mu naught, अब इस जीरो को हटाइए, ये double derivative of D vector electric displacement vector with respect to time, इसके साथ एक्चुअली हुआ ना, ठीक है, पहले से वो टाइम डेरिवेटिव था, फिर से टाइम डेरिवेटिव करिएगा तो डबल डेरिवेटिव हो जाएगा, क्लियर है ना, दिमाग में सब अट रहा है ना, ठीक है। तो ये आपका रह रहा है तो अट रहा होगा दिमाग में, ऐसे जो नहीं अट रहा है तो तीन चार सुई भोंक लीजिए, एक्चुअली थोड़ा सा दिमाग में होल हो जाएगा तो जाने लगेगा ज्यादा तेजी से। अच्छा से कंसंट्रेट होकर के सुनिएगा तो समझ में आएगा, ऐसे ही लाइट मोड में देखते रहिएगा तो कोई जरूरी नहीं, लेवल आपका ठीक ठाक होगा तो समझ में आएगा, वरना ऐसे ही लाइट मोड में देखिएगा दिमाग चकरा जाएगा एक्चुअली जो है, ठीक है। फिर भगाइएगा इधर उधर करके, फिर हटा करके कुछ और सुनने लगिए, कुछ और देखने लगिएगा एक्चुअली जो है। लेकिन पढ़ना होगा तब तो आप इसी को पढ़िएगा क्योंकि आपके सिलेबस में तो है एक्चुअली, ठीक है। तो ये आपका होता है, इसमें जो है आपको इसके बारे में आया तो हम लोग जो है इसको क्या करेंगे, del dot is equal to zero. अब हम लोग इक्वेशन थ्री में ठीक इस्तेमाल कर चुके थे तो हम लोग का ये एक्सप्रेशन आ चुका बस, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग क्या करने वाले हैं, since since del dot D is equal to क्या, रो वी, ठीक है, और ये जीरो होगा इन चार्ज फ्री रीजन। जो चार्ज फ्री रीजन है, जो कि हम लोग का फ्री स्पेस या एयर या वैक्यूम है, इन चार्ज फ्री रीजन, ठीक है, है ना, तो आप इसको ऐसा लिख सकते थे, इसको जीरो लिख सकते थे, कहने का मतलब ये, तो del dot D is equal to zero, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि del dot epsilon naught E is equal to zero, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि del dot E vector is equal to zero. समझ में आ रहा है ना कि इसका मतलब क्या हो गया, del dot D is equal to zero due to charge free region, तो del dot epsilon naught is equal to zero, epsilon को इधर भेज दीजिए तो आपको del dot E is equal to zero हो जाएगा। तो del dot E is equal to zero यहां पे आपको पुट करना होगा, ठीक है। सो, सो ये इक्वेशन जो है, ये जो इक्वेशन है जब हम लोग पुट कर देंगे del dot E is equal to zero, तो ये आपको क्या हो जाएगा, ग्रेडियंट ऑफ जीरो, ठीक है। ये समझ में आ रहा है ना स्टेप, क्योंकि जैसा काम इधर कर रहे हैं ना वैसे ही काम अभी कुछ देर के बाद मैग्नेटिक फील्ड के साथ भी करना रहता है, ठीक है। इज इक्वल टू आप इसको माइनस म्यू नॉट और ये डी, डी को आप क्या लिख सकते हैं, डी को आप एप्सिलॉन नॉट ई वेक्टर लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप लिख लीजिए, तो ये आपको इक्वेशन जो है ये माइनस म्यू नॉट और ये आपका एप्सिलॉन नॉट भी इसको बाहर आ जाएगा और double derivative of E vector with respect to time, ठीक है।
इक्वेशन अच्छे लग रहे होंगे, ठीक है, समझ में आ रहा होगा तो और अच्छा लग रहा होगा, और इसको इमेजिन कर पा रहे होंगे तो और भी अच्छा लग रहा होगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया इक्वल टू, इसको क्या लिख सकते हैं, इक्वल टू जीरो, ये आपका गया माइनस डेल स्क्वायर ई, कहाँ गया, आपके घर गया, ठीक है, ढूंढ लीजिएगा इसको। तो ये आपको minus del square E is equal to zero, ये आपको क्या हो गया, minus mu naught epsilon naught double derivative of E vector with respect to T. अब इसको थोड़ा सा आप इधर लेके चले आइए, इधर लेके आइएगा तो प्लस में आ जाएगा, तो this implies आप इसको लिख सकते हैं, क्या क्या लिख सकते हैं इसको जो है, this implies आप इसको म्यू नॉट, इसको जो है आ, इसको इधर लाने से अच्छा है ना कि आप इसको इधर लेके चले जाइए, ठीक है, इसको इधर लेके चले जाइए, इसको इधर लेके चले जाइए, तो इसको इधर लेके जाइएगा तो प्लस में जाएगा, इधर जीरो रह जाएगा, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं डेल स्क्वायर ई मतलब लाप्लासियन ऑफ ई वेक्टर, ठीक है, माइनस म्यू नॉट और एप्सिलॉन नॉट और double derivative of E with respect to time is equal to zero, ठीक है। इसको इधर लेके गए प्लस में तो प्लस और ये माइनस, ठीक है, और ये तो इधर जीरो था ही, तो ये जीरो आप इसको इधर लिख दी, ठीक है ना, क्लियर है ना, समझ में आ रहा है ना आपको, जगे हुए तो हैं। तो ये आपको हो रहा है, तो ये आपका हो गया। अब इसको जो है संभाल के थोड़ा सा रख लीजिए, ठीक है। सो अब आप कंक्लूजन के पास क्या चले गए, कंक्लूजन के पास चले गए, in free space, in free space, ठीक है, in free space del square या Laplacian of E vector minus mu naught epsilon naught double derivative of E vector with respect to time is equal to zero. और ये इक्वेशन नंबर फोर मान लेते हैं, तीन तक तो हम लोग पहुंच ही चुके थे, यहां तक समझ में आ रहा है ना, ठीक है, समझ में आ रहा है ना, समझ में आना ही चाहिए, ठीक है। तो ये आपको रहा करता है, थोड़ा ऐसे करते हैं एक्चुअली, क्योंकि होता है क्या, ऐसे करने से कैमरा के काफ़ी नज़दीक हाथ जाता है तो आपको भी थोड़ा सा अलर्टनेस महसूस होता होगा एक्चुअली। कैसे क्लास में आपको खड़ा करवा दिया जाता था, ठीक है, यहाँ तो खड़ा करने के लिए बोलेंगे आप तो कोई ऐसा तो है नहीं कुछ इफेक्ट पड़ेगा, आप तो आराम से लेट करके एकदम आराम फरामोश होकर के देख रहे होंगे, ठीक है। क्लास में तो आप अलर्ट मोड में एक्चुअली रहते हैं, इसलिए नॉर्मली जो इस तरह से कर रहे हैं एक्चुअली, ठीक है, इससे आपको थोड़ा अलर्टनेस आता है एक्चुअली, ठीक, इसलिए ऐसा कर रहे हैं। तो ये आप आते हैं इस चीज़ के बारे में कि आपका अलर्ट रहना बेहद जरूरी है, क्योंकि आप ऑनलाइन मोड में आप क्या कर रहे होते पता नहीं, हम क्या कर रहे हैं ये तो आपको पता है एक्चुअली, ठीक है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं ये सिर्फ और सिर्फ आपको पता है एक्चुअली, ठीक है। तो ये आपका del square E minus mu naught epsilon naught इतना आपको हो गया। और जो है सिमिलरली, सिमिलरली चूंकि देखिए ये डेरिवेशन आपको जो है करने के लिए एग्जाम में देता है, ठीक है, और ये थोड़ा लॉन्ग डेरिवेशंस के कैटेगरी में वो आपसे पूछता है, ठीक है, ज्यादा मार्क्स का पूछता है, इसलिए आप इतना ही तक में नहीं रहने देते हैं, क्योंकि आप सिमिलरली करके चाहते तो जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ है वैसा ही मैग्नेटिक फील्ड के साथ जो है फॉर्मूला को लिख सकते थे, ठीक है। लेकिन चूंकि लॉन्ग क्वेश्चंस में देता है, थोड़ा ज्यादा आपसे वर्कआउट करने के लिए मांगता है, तो इतना ही तक लिख के छोड़िएगा नॉर्मली और फिर सिमिलरली काम कर दीजिएगा, तो हो सकता है वो आपका नंबर काट ले, ठीक है। वरना किसी लॉन्ग क्वेश्चंस और भी इसके अलावा दे दे, मान लीजिए कि आपको दे देता है, सपोज कर लीजिए कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव ट्रांसवर्स नेचर का होता है और इसको भी प्रूफ करने बोल देता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पीड भी निकालिए एक्चुअली, ठीक है। तो ये दो लॉन्ग क्वेश्चंस को मिला दिया, तब आप सिमिलरली करके डायरेक्ट जो है आप मैग्नेटिक फील्ड वाले के साथ लिख सकते हैं, वरना आप इसको फिर से डेराइव कर लीजिए मैग्नेटिक फील्ड के लिए क्या होता है इसके लिए। समझ में आ रहा है ना कि आप मैग्नेटिक फील्ड वाला इक्वेशन डायरेक्ट तभी लिखते हैं जब इस क्वेश्चन के साथ कोई और बड़ा क्वेश्चन जैसे transverse nature of electromagnetic wave proof करने के लिए बोलता है तब, ठीक है। वरना यदि अकेले ये इस क्वेश्चन को पूछता है तो आपको थोड़ा लेंथ भी रखना रहता है ना, क्योंकि आपको मार्क्स देने वाला है, वो लॉन्ग क्वेश्चंस के कैटेगरी में रखा है तो मार्क्स देने वाला है, तो हर स्टेप को आप थोड़ा सा ओपन करके रखते हैं, उससे आपका मेहनत झलकता है एक्चुअली, ठीक है। तो वो भी जरूरी रहता है, वरना एग्जाम में नंबर काट सकता है। और ऐसे भी कुछ यूनिवर्सिटी तो ऐसे रहते हैं जो कि बित्ता देख करके और पेज देख करके ही जो है मार्क्स दिया करता है, ठीक है। कुछ लोग तो समझते भी नहीं अच्छी तरह से जो, ठीक है, बस वो देखते हैं कि नॉर्मली क्या क्या लिखा है एक्चुअली, थोड़ा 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 हल्का हल्का जो है देखते हैं, हाँ तीन चार पन्ना मेहनत किया सही है एक्चुअली, रिजल्ट आ गया बस ठीक कर दो, ठीक है। अंदर में कुछ गलती भी कर दी है, रिजल्ट वगैरह सही लेके चले तब भी वो सही मार सकता है उसको जो, ठीक है। तो ये तो यूनिवर्सिटी का उस तरह का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो हम लोग आते हैं इसमें कि इन फ्री स्पेस दिस, इस इक्वेशन फोर को संभाल के रखे रहते हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग आगे इसको इस, थोड़ा सा इसका जानकारी को इस्तेमाल करेंगे एक्चुअली, ठीक है। सिमिलरली फॉर मैग्नेटिक फील्ड, हम लोग मैग्नेटिक फील्ड के लिए जो है काम कर सकते हैं, मैग्नेटिक फील्ड। तो हम लोग का इक्वेशन, ठीक है, equation using equation using equation three, ठीक है, सॉरी टू, टू हम लोग लेके चले थे ना, इक्वेशन वन और टू, तो टू क्या लेकर के चले थे, टू हम लोग का यही वाला इक्वेशन था, फोर्थ लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म लिखे हुए थे, ठीक है, जेसी प्लस ये डो डी बाई डो टी, यही हम लोग का इक्वेशन नंबर टू था, ठीक है। Taking curl both side, taking curl, इस पिछले इसको लाने के लिए कर्ल ऑफ इक्वेशन वन लेकर के चले थे, जो कि हम लोग का Maxwell's third law of electrodynamics था, डेल क्रॉस ई का कर्ल लिए थे। इसको करने के लिए हम लोग मैक्सवेल के फोर्थ लॉ का जो है कर्ल लेंगे, मतलब डेल क्रॉस एच का कर्ल लेंगे, टेकिंग कर्ल बोथ साइड, ठीक है, दोनों साइड को कर्ल लेंगे। हम यहाँ जानबूझ के लिख देंगे, कुछ लोग ऊपर नहीं देख पा रहे होंगे एक्चुअली या नहीं देख पाए होंगे, तो आप इसको जो है देख लीजिए कि इक्वेशन टू हम लोग यही माने हुए थे, वरना आप स्क्रॉल करके पीछे लेके जाइए, पीछे लेकर के जाइएगा, उसके बाद जो देख सकते हैं, वरना हम यहाँ पे जानकारी दे दी टेकिंग कर्ल बोथ साइड। अब इसको थोड़ा सा जल्दी कर ले रहे हैं, ठीक है, इसको थोड़ा सा हम जल्दी कर ले रहे हैं एक्चुअली, ठीक है। तो ये आपका जो है डेल क्रॉस, ये del cross, del cross H, ठीक है, del cross, del cross H vector is equal to क्या होंगे, ये डेल क्रॉस ये आपका जो है जेसी और प्लस ये dow D by dow T, ठीक है, ये आपका हो गया, ठीक है, ये आपका भी है, मेरा भी है, ठीक है, सबका है ये एक्चुअली, ठीक है। ये आपको, तो इसको फिर आप क्या कर सकते हैं, अभी फार्मूला हम लोग बताए थे वेक्टर कैलकुलस का जो है del cross del cross H क्या होता है, तो ये आपका gradient of divergence of that vector function minus Laplacian of that vector function, तो यही ना होगा। इसको हम लोग अभी जस्ट जो वेक्टर कैलकुलस में बात किए थे एक्चुअली उसका फार्मूला इस्तेमाल करके हम लोग इसको लिख चुके हैं, ठीक है। डेल क्रॉस, अब इसको जो है क्या लिखेंगे, डेल क्रॉस जेसी, ठीक है, और प्लस ये डेल क्रॉस, ठीक है, del cross dow D by dow T. तो in charge free region, charge free region में कंडक्शन करंट डेंसिटी भी नहीं होगा, तो ये भी गया, ठीक है, जेसी नहीं होगा, अभी जस्ट बताए थे कि जेसी भी जीरो होगा, ठीक है, तो जेसी जीरो होगा तो ये भी गया चार्ज फ्री रीजन की वजह से। तो ये आपका जो हो जाएगा del dot, sorry del gradient of del dot H, तो डेल डॉट एच जो है ये भी जीरो रहता है। क्यों होता है? क्योंकि डेल डॉट बी जीरो होता है, ठीक है। आप थोड़ा साइड में आप देख सकते हैं, इधर में जो है बता दे रहे हैं कि del dot B is equal to zero, del dot B is equal to zero, ये तो हमेशा होता है, ठीक है। तो del dot B is equal to दिख रहा है ना actually, del dot B is equal to zero, तो आप इसमें क्या लिख सकते हैं, डेल डॉट क्या mu naught H vector is equal to zero, तो यहाँ से क्या प्रूफ हो जाएगा, डेल डॉट ये H vector is equal to zero, दिख रहा है ना, ठीक है, ज्यादा नीचे तो नहीं लिख दिए, इतना लिखे, हाँ दिख रहा होगा एक्चुअली, ठीक है। Del dot H is equal to zero, इसी बात को यहाँ प्रयोग कर दिए, ठीक है। तो ये इसको हम लोग प्रयोग किए, थोड़ा सा इसको हल्का सेपरेट कर ले रहे हैं इससे जो है, ठीक है, वरना इसके साथ मिक्स मत कर दीजिएगा। तो डेल डॉट एच जो है जीरो हो गया, तो इसको रख दिए माइनस, ये आपका जो, एक मिनट जस्ट इसका व्हाइट इंक लेते हैं, माइनस ये आपका जो है, आ, डेल स्क्वायर जो कि Laplacian of H vector is equal to, ये तो जीरो थी, भी इसका भी काम खत्म, तो डेल क्रॉस क्या हो गया, ये डो डी बाई ये डो टी हो गया, ठीक है, dow D by dow T हो गया, ठीक। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, समझ में आ रहा है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया फिर, ये माइनस डेल स्क्वायर एच, ठीक है, Laplacian of H vector is equal to, बोले थे कि ये जो, आ, जो डेल एक्चुअली है, डेल क्रॉस जो है ये इसके साथ कम्यूट करेगा, मतलब उसके अंदर जा सकता है, तो ठीक है, तो इसको आप लिख सकते हैं डेल क्रॉस डी, इसको लिख सकते हैं डेल क्रॉस डी, ठीक है, ओवर डी। तो डेल क्रॉस डी, तो ये dow by dow T, del cross D, D का मतलब क्या, डी का मतलब आप एप्सिलॉन not ही लिख सकते हैं इन फ्री स्पेस, ठीक है। डिस्प्लेसमेंट वेक्टर जो होता है क्या होता है, एप्सिलॉन not E vector हुआ करता है। तो आप इसको क्या लिख सकते हैं, इसको आप इधर थोड़ा सा लेकर के आ जाइए, इसको किधर लेकर के आ जाइए, जस्ट जो है आप इसको, आ, इसमें कुछ हम मिस्टेक किए हैं क्या, ठीक है, कुछ मिस्टेक, कुछ मिस्टेक नहीं, नहीं अभी नहीं कुछ किया हुआ है, ठीक है, आ, सही है, सही और चल रहा है एक्चुअली। तो ये आपका हो गया, इधर हम लोग एप्सिलॉन not को बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, बाहर निकाल लेते हैं, तो बाहर इसको निकाल लेते हैं, ठीक है, एप्सिलॉन not को इधर बाहर निकाल लिए, ठीक, तो एप्सिलॉन not बाहर निकाल चुके हैं, कांस्टेंट था इसलिए। अब इसको डेल क्रॉस ई, अब डेल क्रॉस ई का मतलब क्या है, फिर से आप मैक्सवेल्स का जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का लॉ लगा दीजिए, क्योंकि डेल क्रॉस ई का जानकारी वो देता है आपको, ठीक है। तो dow by dow T, del cross E क्या होता है, डेल क्रॉस ई Minus dow B by dow t होता है। और बी क्या होता है, B is equal to mu naught H होता है, ठीक है। तो डो बाई डो टी, अब यहाँ पे जो है इसको आप लिख सकते हैं क्या, इस माइनस को ही बाहर निकाल लीजिए और ये जो डो बी जो है इस म्यू नॉट एच लिख सकते हैं बी की जगह पे जो है, ठीक है, ओवर डो टी, माइनस को बाहर निकाल लिए थे, ठीक है। अब इसके बाद जो है समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है ना, ठीक है, थोड़ा तेजी से करते जा रहे हैं इसको जो है, is equal to minus epsilon naught, mu naught को ही बाहर निकाल लीजिए, बाहर आ गया ये डो बाई डो टी और फिर से इसका टाइम डेरिवेटिव, तो double derivative of H vector with respect to T आपको हो गया। समझ में आ रहा है, ये क्या लेकर के आए थे, ये माइनस डेल स्क्वायर एच लेकर के आए थे, ठीक है। तो ये क्या आ गया एक्चुअली, इसको आप इधर लेकर के चले जाइएगा तो इधर तो जीरो ही था, इधर तो ऐसे जीरो आप इसको लिखे हुए थे, तो इसको इधर लेके चले जाइएगा तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं ना, del square H vector minus mu naught epsilon naught double derivative of H vector with respect to t is equal to zero आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। और इसको आप इक्वेशन क्या मान सकते हैं, इसको इक्वेशन आप फोर मान चुके थे, इसको आप इक्वेशन नंबर फाइव मान सकते हैं, ठीक है। तो देख रहे हैं ये इक्वेशन वैसा ही है जैसा इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ इक्वेशन आया हुआ था, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ क्या इक्वेशन आया था देख सकते हैं, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ जो इक्वेशन आया था वो कुछ इस तरह से आया था, कुछ इस तरह से आया था। हम लोग कहाँ जा रहे हैं एक्चुअली, ये सिचुएशन जो हम लोग का इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ था, ये तो एच वेक्टर के साथ आ गया इक्वेशन फाइव, एक मिनट जस्ट, ये आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड, हाँ ये वाला इक्वेशन देख रहे हैं, जैसा मैथमेटिकल फॉर्मेट देखिए, ये भी Laplacian of vector minus mu naught epsilon naught double derivative of that vector with respect to time, ये जा, जैसा ई के साथ काम किया हुआ वैसा ही देखिए इधर जो है एच के साथ काम किया हुआ। और इसी के बारे में उसमें हम आपको बोल रहे थे, चाहते तो डायरेक्ट लिख सकते थे, लेकिन तभी लिखते हैं जब ये डेरिवेशन जो है किसी लॉन्ग डेरिवेशन को मिक्सअप करके दे दिया, अकेले दिया हुआ है तो फिर आपको जो है ये करना होगा, ठीक है। तेजी से इसलिए कर देंगे क्योंकि नॉर्मली इस टॉपिक को जो है ये वाला जो था रिपीटेशन एक तरह से था एच वेक्टर के साथ, ठीक। समझ में आ रहा होगा आपको जो है, स्क्रॉल भी कर दिए, चाहिएगा तो स्क्रीनशॉट लेकर के भी रख सकते हैं, ठीक है। ऐसे स्क्रीनशॉट कितना का रखिएगा, ऐसे ही बहुत सारा स्क्रीनशॉट आपके पास पड़ा हुआ अगर सब आपस में मिक्स हो गया, अंत में डिलीट मारना पड़ जाएगा। उससे अच्छा है कि आप इसको अच्छी तरह से जो है लिख लीजिए, एक्चुअली नोट्स बना लीजिए ताकि इसका रिवीजन कर पाइए। बार बार बोलते हैं वरना एग्जाम में ये लाइन आपको याद आएगा, ठीक है, कि नोट्स बनाने के लिए बोला गया था, ठीक, वरना मौका मिल गया था आप एग्जाम में भी हो सकता है कोई ठीक ठाक थोड़ी ना आपका जो है, इसको आप इस्तेमाल कर लीजिएगा डायरेक्ट जो, ठीक है। ऐसा करना तो अच्छा बात नहीं कि कब तक इस तरह से ढो करके या चोरी करके चलिएगा चीज़ों, प्रॉब्लम में एक दिन ना एक दिन फंस जाएगा। उससे अच्छा है कि आप चीज़ों को सीखिए, ठीक है। और जिनको फिजिक्स से लगा होगा तो बहुत अच्छी तरह सीख रहे होंगे, वो तो एकदम सिलेबस का बाउंड्री तोड़ करके सीखते होंगे, और ये अच्छी बात भी है, ठीक है। बस एग्जाम में भी अच्छा करना, ऐसा नहीं कि सिलेबस बाउंड्री तोड़ने के चक्कर में बैक आप चले आए, क्योंकि पेपर फेल करनी है, लटका ली है, तो ये अच्छी बात नहीं, ठीक है। पेपर सारा क्लियर रहना चाहिए, ठीक है।
तो ये आपका हो गया। और ये सब इक्वेशन जो है ना काफी इंपॉर्टेंट है, आप किसी भी फिजिक्स के कंपटीशन में बैठिएगा ना, ठीक है, यदि इसमें सब्जेक्टिव अलाउड है तो सब्जेक्टिव में ये सब भी क्वेश्चन आपको आते हैं, इतने हाईली इंपॉर्टेंट एक्चुअली, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव वगैरह जो एग्जाम है तो ऑब्जेक्टिव वाले में भी जो आपको मैक्सवेल्स लॉ से जो है प्राय क्वेश्चंस काफी पूछे रहते हैं, Electromagnetic Theory से काफी क्वेश्चन रहा करता है, ठीक है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, इसको बहुत अच्छी तरह से आप इसको सुनते हैं, ठीक। अब जो है हम लोग पहुंच चुके हैं जहां तक हम लोग को आना था। Since, since from 4 and 5, since from 4 and 5, 4 and 5 क्या हम लोग ले आए हैं, इसको एक जगह समेट ले रहे हैं ताकि थोड़ा देख पाए इसको अच्छी तरह से जो है, ठीक है। Minus mu naught epsilon naught और ये double derivative of E vector with respect to T, ठीक है। और इसको जो है लिखे थे क्या फोर, अ, फाइव जो है ये del cross sorry del square H vector minus ये म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट और double derivative of H vector with respect to क्या ये टी इज इक्वल टू ये आपका जीरो, ठीक है। तो ये इक्वेशन आप इसको बहुत अच्छी तरह से देखिए एक्चुअली, ठीक है। और देखने के बाद जो है ये जानकारी यदि आपके पास है तो आप पहचान रहे होंगे, वरना ये जानकारी आप ले लीजिए एक्चुअली। क्या कि एबव इक्वेशन, एबव इक्वेशन जो इक्वेशन ऊपर वाला है, ठीक है, एबव इक्वेशन, ठीक है, एबव इक्वेशन, एबव इक्वेशन, एक मिनट इसको क्या हो गया, ये भी थोड़ा सा हड़बड़ा गया है, ठीक है, इंक ही नहीं ले रहा था। एबव इक्वेशन रिजेंबल्स, रिजेंबल मतलब मिलता जुलता, रिजेंबल्स, ठीक है, वेव इक्वेशन, जो वेव का इक्वेशन रहा करता है, यदि पहचान रहे तो ठीक है, वरना बता रहे हैं कि वेव का भी इक्वेशन इसी फॉर्मेट में रहा करता है, ठीक है। वेव का इक्वेशन जो है आप इस फॉर्मेट में जो है इसको दर्शाते हैं, वेव का इक्वेशन इसी फॉर्मेट में रहा करता है, ठीक है। वेव का इक्वेशन, जस्ट मिनट, वेव का जो इक्वेशन रहा करता है वो इसी फॉर्मेट में रहा करता है, ठीक है। यू कोई फंक्शन आप लिए हुए रहते हैं तो वेव का जो फंक्शन एक्चुअली आएगा, जो उसका जो आप लिख सकते हैं उसको कैलकुलस के फॉर्म में, डिफरेंशियल के फॉर्म में जो लिख सकते हैं इसी फॉर्मेट में लिखते हैं। तो ये वेव का इक्वेशन है और इसी तरह का रिजेम्बलेंस या मिलता जुलता चीजें इसके पास भी इसी तरह का फॉर्मेट है ना। तो निश्चित रूप से ये जो जगह है एक्चुअली, ठीक है, ये जो जगह है ये वेलोसिटी वाला जगह था, तो ये भी जो बता रहा होगा ये वेलोसिटी वाला ही जानकारी एक्चुअली दे रहा है, और यहीं से हम लोग जो है वेलोसिटी को कैलकुलेट कर लेंगे, क्योंकि ये इक्वेशन उसी तरह का है जो कि वेव का इक्वेशन है। तो सही भी बात है, ये तो वेव को ही रिप्रेजेंट करने वाली बात है। तो निश्चित रूप से ये भी बात तय हो चुका रहता है कि ये जो वेलोसिटी वाला जो जगह है वो इसके बराबर ये एक्चुअली आना चाहिए, ठीक है। तो कहने का मतलब ये रहता है, कहने का मतलब ये है कि आप इसको लिख सकते हैं क्या, so one by V square, one by V square is equal to mu naught epsilon naught. इसका मतलब आप क्या लिख सकते हैं, इसका मतलब v square is equal to one by mu naught epsilon naught. इसका मतलब क्या लिख सकते हैं, इसका मतलब v is equal to one by under root mu naught और एप्सिलॉन नॉट इसको लिख सकते हैं। तो जो velocity of electromagnetic wave, जो आया वो क्या आया, one by under root mu naught epsilon naught आया, ठीक है। अब म्यू नॉट का वैल्यू मालूम होना चाहिए आपको, फ्री स्पेस में या एयर में या वैक्यूम में क्या होता है, वो four pi into ten to the power minus seven होता है, ठीक है। और एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू क्या होता है, वो eight point eight five into ten to the power minus twelve unit हुआ करता है। तो उसका डिजिटल वैल्यू आप रख दीजिए इसके पास जो है, रखिएगा और कैलकुलेट करिएगा, कैलकुलेटर वगैरह में रख के, या आपको मन कर रहा है तो आप रख करिए, गुना भाग भी करिए, थोड़ा सा जटिलता लगेगा, गुना करिएगा, उसका रूट निकालिएगा, उसका रेसिप्रोकल लीजिएगा, ठीक है। तो जब इसको कैलकुलेट करिएगा उसका वैल्यू रख करके, तो ये वैल्यू जो है लगभग two point nine nine into ten to the power eight metre per second आता है, ठीक है। तो सिंस, सिंस ये जानकारी तो आपके पास बहुत पहले से होगा, mu naught is equal to four pi into ten to the power minus seven unit, जो इसका यूनिट हुआ करता है, वेबर एम्पियर पर मीटर भी इसका यूनिट बोल सकते हैं, ठीक है। और एप्सिलॉन नॉट जो आपको रहा करता है, एप्सिलॉन नॉट जो है eight point eight five into ten to the power minus twelve unit. तो हम लोग को इसके डिजिट से एक्चुअली मतलब है, ठीक है, इसके डिजिट से एक्चुअली मतलब है, ठीक है, इतना यूनिट। तो ये eight point five, eight point eight five into ten to the power minus twelve, तो इसको आप रखिए यहाँ पे, तो रखिएगा तो इसका वैल्यू गुना भाग कर लीजिएगा ऐसे जो है, ठीक है, four pi into ten to the power minus seven, ठीक है, और into eight point eight five into ten to the power minus twelve, ठीक है, इसका डिजिटल वैल्यू रखिएगा। तो कैलकुलेट करने के बाद ये लगभग जो है two point two point just इसको two point two point nine nine into ten to the power eight metre per second के अराउंड आता है, जिसको हम लोग अप्रोक्सीमेटली रूप से जो है क्या लिखते हैं, इसको हम लोग लिख सकते हैं वी जो है अप्रोक्सीमेटली रूप से आप इसको three into ten to the power eight metre per second लिख सकते हैं, ठीक है, थोड़ा राउंड फिगर में करके इसको जो है, ठीक। तो जो वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो रहता है वो इतना रहा करता है, और उसका एक्सप्रेशन आप जो है कितना से दे सकते हैं, इतना से दे सकते हैं, जो आपका इक्वेशन आया हुआ इतना से आप दे सकते हैं, ये वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को, ठीक है। चूँकि लाइट भी जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह ही ट्रीट करते हैं उसको जो है, मतलब according to the classical picture of the physics जो है उसको लाइट को हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की तरह ट्रीट करते हैं, मतलब लाइट का भी जो स्पीड होगा इतना ही बराबर होगा, और ये एग्जैक्टली वही स्पीड है। बहुत समय के बाद, कई दशकों के बाद एक्चुअली जब प्रैक्टिकली रूप से लोगों ने काम करके काफी मेहनत करके जो है जब एक्सपेरिमेंटली रूप से देखा कि लाइट का स्पीड एक्चुअली क्या है, तो पाया कि यही स्पीड एक्चुअली है, ठीक है। और ये कई दशक पहले एक्चुअली मैक्सवेल के द्वारा जो है कलम के माध्यम से जो है थ्योरेटिकली फिजिक्स का इस्तेमाल करके नॉर्मली जानकारी दे दिया गया था, जिसको आप देख रहे हैं एक्चुअली, ठीक है। तो आप उसके बौद्धिकता को समझिए एक्चुअली कितना ज्यादा सोचे। ये तो देखिए हम लोग एक बार पढ़ चुके हैं किसी चीज का जानकारी तो फिर उसको तुरंत उतार देना कोई बड़ा चीज नहीं है, लेकिन उस आदमी के बारे में सोचिए जो कभी किसी चीज को इस तरह का चीजों को कभी सीखा नहीं था किससे, किसी से जो है खुद से नॉर्मली इस स्टेप को एक्चुअली लिया, खुद से एक्चुअली ऐसा सोचा, बल्कि इस तरह का फिजिक्स को डेवलप करने का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को इस तरह से डेवलप करने का बहुत बड़ा योगदान जो है मैक्सवेल का एक्चुअली। मैक्सवेल का उतना ही इंपॉर्टेंस है जितना न्यूटन का इंपॉर्टेंस है, जितना आइंस्टीन का इंपॉर्टेंस है। बस ग्लैमर का थोड़ा अंतर है, ठीक है। ग्लैमरस उन लोग का भी ज्यादा है, काफी ज्यादा उनको पहचान मिला, सेलिब्रिटी से भी ज्यादा बड़ा पहचान मिला हुआ, और मैक्सवेल को प्राय उतना पहचान नहीं मिल पाया, ये एक अलग मैटर है, ठीक है। उसका वजह यह भी है कि मैक्सवेल का थ्योरी नॉर्मल लोग जो है शुरुआती दौर में उसको सुनते भी नहीं और सीख भी नहीं सकते हैं, ठीक है। और न्यूटन वगैरह का थ्योरी तो जो है बहुत पहले से सुनते आते हैं, इसलिए भी लोग जो है नॉर्मली, और भी बहुत सारे फैक्टर एक्चुअली रहा करते हैं। खैर वो एक अलग मैटर है। हम लोग अभी बात कर रहे हैं कि मैक्सवेल का सोच को समझिए, सराहिए एक तरह से जो किस तरह से जो है वो बिना एक तरह से एक्सपेरिमेंट किए हुए जो है इसका वैल्यू कैलकुलेट कर लिए, ठीक है। और कई दशक के बाद एक्सपेरिमेंट जब किया गया काफी मेहनत से एक्चुअली, क्योंकि लाइट का स्पीड को मेजर करना मामूली बात नहीं है, इतना ज्यादा हाई स्पीड रहता है, ठीक है। जब मेजर किया गया तो आश्चर्यजनक रूप से सेम आया एक्चुअली जो, ठीक है। और आपको तो फिर बताए थे शुरू में ही कि इंडियन फिलोसफी में कई सारे जगह पे ऐसे श्लोक पाए जाते हैं जिसमें सूर्य का जो किरण है उसको बताया जाता है कि पृथ्वी पे किस गति से आता है, ठीक है। उस दूरी को एक्चुअली और उस टाइम को जो उस दौरान का प्रचलित जो टाइम का जो एक तरह से यूनिट था और जो डिस्टेंस का जो यूनिट था उसको यदि आज मॉडर्न जमाने के यूनिट में कन्वर्ट करते हैं तो ये भी बड़ा आश्चर्य होता है कि ये भी उतना ही के आसपास आ जाता है, ठीक है। अब उन लोग किस तरह का सोच रख करके इसको किए होंगे ये तो प्राय जो है फिजिक्स के सोच से बाहर है एक्चुअली, लेकिन हाँ उनके बौद्धिकता को सराहा जरूर जा सकता है, ठीक है। लेकिन फिलहाल में हम लोग जो अभी काम किए हुए हैं वो फिजिक्स का इस्तेमाल करते हुए हम लोग जो है step by step step by step जो है इसके बाद प्रूफ कर दिए। तो यदि एक लाइन में यदि बोला जाए आपका जो है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का जो आप स्पीड ले आए, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, तो इसी को हम लोग सी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, स्मॉल सी से, क्योंकि लाइट का जो स्पीड है उसके लिए एक स्टैंडर्ड डिनोशन दिया गया है स्मॉल सी का जो, ठीक है, कैपिटल सी कूलम्ब के लिए, चार्ज के लिए रहता है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का स्पीड को हम लोग स्मॉल सी से भी डिनोट करते हैं या लाइट का स्पीड को स्मॉल सी से भी डिनोट करते हैं। तो जो वेलोसिटी हुआ, ठीक है, जो वेलोसिटी, एक मिनट इसको क्या डिस्टर्बेंस हो जाता है, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रो, ये भी थोड़ा हड़बड़ा गया, कितना बड़ा बड़ा चीज जो है एक्चुअली इस पे सॉल्व किया जा रहा है, इसका भी थोड़ा दिमाग इधर उधर हो गया लगता है, ठीक है। ये वेलोसिटी ऑफ इसके मतलब प्रोसेसर का या इसको बोल सकते हैं इसका ओएस का एक्चुअली जो वेलोसिटी ऑफ, uh, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स जो रहते हैं, ठीक है, वी, इसको हम लोग सी से भी रिप्रेजेंट करा करते हैं, ठीक है, स्मॉल सी से भी रिप्रेजेंट करते हैं, इसको आप दे सकते हैं one by under root mu naught epsilon naught, ठीक है, जो कि वैल्यू इसका रखिएगा तो लगभग इसका value three into ten to the power eight metre per second होता है, ठीक है। अब किसी मीडियम में यदि बात करते रहते ये एयर या वैक्यूम में है, इन एयर या फ्री स्पेस, इन एयर, एक मिनट, इन एयर या फ्री स्पेस, इन एयर या फ्री स्पेस बोलिए या वैक्यूम बोलिए, ठीक है, ये सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नजरिए से जो है सेम होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नजरिए से, ठीक है।
तो ये आपका हो गया। अब जो है इन मीडियम, यदि मीडियम में आप रखते हैं तो मीडियम में रखिएगा, किसी कोई मीडियम रहा अदर देन एयर, ठीक है, जैसे पानी में, पेट्रोल में, लकड़ी में, और भी अलग अलग मीडियम में रखिएगा तो जो वी रहा करेगा मीडियम में, ठीक है, उसको आप सी से रिप्रेजेंट अब नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि speed of light का स्टैंडर्ड सिंबल सिंबल सी रहा करता है, ठीक है, स्मॉल सी। अब इसको सी से रिप्रेजेंट नहीं करेंगे, इसको हम लोग one by under root mu जो कि मीडियम का रहेगा और एप्सिलॉन जो कि मीडियम का रहा करेगा, परमिटिविटी और परमिएबिलिटी, इससे इसको जो है डिनोट करा करेंगे, जिसको आप लिख सकते हैं एक तरह से, इसको आप रिलेटिव परमिएबिलिटी के रूप में म्यू आर और म्यू नॉट, और इसको जो है आप क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन आर और एप्सिलॉन नॉट, जो कि ये रिलेटिव परमिटिविटी रहता है एप्सिलॉन आर, और ये relative permeability of the medium रहा करता है, इससे आप इसको जो है निकाल सकते हैं, ठीक है। तो यही हमारा डिस्कशन था। तो उम्मीद करते हैं कि आपको सारा समझ में आया होगा, और समझ में आया होगा शुरू से लेकर के हर स्टेप को देखते हुए यदि आप जो है वीडियो को देखे होंगे तो कमेंट जरूर करते हैं। हम तो आपके लिए इतना मेहनत करके दिए, आप थोड़ा सा कमेंट तो कर दीजिए, ठीक है, ताकि हमको फीडबैक मिले, जानकारी मिले कि हाँ वास्तव में आप इस वीडियो को देखें। थोड़ा अच्छा लगता है कि चलो ये मेहनत किया हुआ कई लोगों के काम में एक्चुअली आ रहा है, और कौन-कौन लोग सीरियस हैं ये भी बात का जानकारी मिलता है, ठीक है। तो आप सारा वीडियो को यदि आप देखे हुए अच्छी तरह से जो है तो आप निश्चित रूप से कमेंट करते हैं, ठीक है। हम आपका कोशिश करेंगे जवाब भी देने का आपके कमेंट का, या किसी तरह का कोई डाउट है तो आप पूछ ही सकते हैं, कमेंट ही आपके पास माध्यम है, ठीक है। नीचे आप जो है टिप्पणी करते हैं एक्चुअली, बस सब भी टिप्पणी करते हैं, ठीक है, थोड़ा सब भी इस्तेमाल करते हैं भाषाओं को जो है, और उस तरह से टिप्पणी करा करते हैं, ठीक है। यदि क्रिटिसाइज भी करना है तो थोड़ा सभ्य भाषा में एक्चुअली करिएगा, ठीक है। तो हम लोग यहीं पर रहने दे रहे हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में एक्चुअली मिलेंगे, ठीक। तो उम्मीद करते हैं सारा समझ में आ गया होगा। कुछ लोग बोलते हैं कि थोड़ा सा लास्ट में स्क्रॉल कर देने के लिए, तो हम भी कर दे रहे हैं एक्चुअली, क्या दिक्कत है एक्चुअली, ठीक है। तो उससे स्क्रीनशॉट भी हो जाएगा और कभी कभार आपको एग्जाम में डायरेक्ट काम में आ जाएगा, ठीक है। वहां पे तो आपको लिखना है, समझना तो आपको जो है अभी रहता है, तो आप देख सकते हैं इसमें क्या किए हुए थे, ठीक है। तेजी से पहले हम इसको लेकर के चले आ रहे हैं। हम लोग स्टार्ट किए थे Electromagnetic Wave का जो है स्पीड हम लोग फाइंड कैसे करते हैं इसके बारे में जो है, ठीक है। तो वेलोसिटी जो है Electromagnetic Wave का ये फाइंड करने के लिए हम लोग मैक्सवेल्स लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म हम लोग लिखें, ठीक है, जो कि del cross E del cross H था। उसके बाद जो है फिर हम लोग जो है कर लिए इक्वेशन वन का जो है कर लेने के बाद आगे बढ़ते गए थोड़ा इस तरह से जो है, फिर हम लोग जो है कुछ बातें इस फ्री स्पेस का जो है क्या होता है उसका इस्तेमाल किए एक्चुअली। फिर जो है हम लोग एक फार्मूला वेक्टर कैलकुलस का इस्तेमाल किए कि curl of curl of any vector function क्या होता है, उसके बाद तो उसमें पुट किए और हम लोग जो है एक सिंपल रिजल्ट के पास जो है एक्चुअली पहुंच गए, जो कि हमारा ये इक्वेशन नंबर फोर एक्चुअली, ठीक है। जिस तरह का काम हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ काम किए थे उसी तरह का काम जो है मैग्नेटिक फील्ड के साथ काम करते हैं, ठीक है। और फिर हम लोग जो है उसी तरह का इक्वेशन का फॉर्मेट के साथ हम लोग जो है यहाँ पे इक्वेशन नंबर फाइव को प्राप्त कर लेते हैं। और उसके बाद जो है फिर हम लोग इक्वेशन वेव इक्वेशन से उसका मिलान करते हैं और उसी तरह से मैच करता रहता है, तो वहां से हम लोग कंक्लूजन लेते हैं कि इसका वेलोसिटी निश्चित रूप से इतना होगा, जो कि प्रैक्टिकली रूप से भी सही पाया जाता है। ठीक है, तो यही आपका हुआ, क्या हुआ, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। आपका स्पीड नहीं, आपका वेलोसिटी नहीं, वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव या वेलोसिटी ऑफ लाइट बोल सकते हैं। ठीक है, थैंक यू।